हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल अनूप स्टडी में। ये जो है कि आपका प्रश्न नंबर चौदह स्टार्ट किया जा रहा है और अभी तक जो है कि शेष प्रश्नों को आप नहीं देख पाए हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। उसमें जो है कि आपको बिल्कुल क्लियर कर दिया गया है कि आपको जो है प्रोसेस कैसे चलता है, आपको क्या फाइंड करना होता है, तो कौन सा जो है कि फार्मूला उपयोग में लाया जाता है और उसमें जो है कि आपका जो है कि फार्मूला भी रखा गया है। इस प्रश्न में भी हम लोग जो है कि फार्मूला रख दिए हैं, हम जो है कि फार्मूला आपके लिए रख दिए हैं कि आपको क्या क्या फाइंड करना है। आपको पता होगा फ्रेंड्स कि ये जो फार्मूला आपका है वेक्टर आर सदिश समीकरण का जो फार्मूला होता है आपका जो है पिछले जो है प्रश्नों में भी प्रयोग किया गया है, उसमें आपको क्लियर हो गया होगा। और यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा, यही आपसे रिक्वेस्ट रहेगा। तो आपको निकालना है, कह रहा है कि दोनों रेखाओं के बीच की दूरी, यदि आपका दो रेखाओं का समीकरण दिया हो और उसमें दोनों रेखाओं के बीच की यदि दूरी फाइंड करना हो तो क्या क्या चाहिए, vector A two minus vector A one चाहिए, वेक्टर बी वन और गुणनफल चाहिए वेक्टर बी टू का, और जितना गुणनफल आपका फाइंड होता है उसका क्या चाहिए, परिमाण। तो आपको पता होगा कि गुणनफल का जो फार्मूला होता है, गुणनफल का फार्मूला आपका क्या होता है, वेक्टर वेक्टर बी वन गुणे यदि वेक्टर बी टू हम लोग निकालेंगे, वेक्टर बी वन गुणे वेक्टर बी टू यदि हम लोग निकालेंगे तो फार्मूला क्या बनता है पता है ना आपको, ये होता है आई कैप, जे कैप और क्या होता है के कैप। और इसमें जो हम लोग मान रखेंगे vector A, vector B one वाला जो मान होगा, वेक्टर बी वन के आई कैप का गुणांक लिखेंगे, जे कैप का गुणांक और किसका, के कैप का। इसके बाद बी टू वाला आएंगे, नीचे लिखेंगे आई कैप, जे कैप का गुणांक और किसका, के कैप का गुणांक। यानी कि इस तरह से हम लोग फॉर्म लेकर चलेंगे तो बिल्कुल आपको क्लियर हो जाएगा। चलिए शुरू कर लेते हैं। आपका क्या क्या दिया हुआ है देखिए, रेखा दिया गया है, पहली रेखा ये यहाँ से यहाँ तक है, दूसरी रेखा यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है, दो रेखाएं दी गई है ना। तो पहले हम लोग लिख लेंगे कि दी गई रेखाएं, यहाँ से हम लिख दिए हैं कि दी गई रेखाएं जो है समीकरण एक, यानी कि पहली रेखा को समीकरण एक माना गया है और दूसरी रेखा को क्या, समीकरण दो। तो ध्यान दीजिएगा जो रेखाओं का फार्मूला होता है, पहली रेखा के लिए ये फार्मूला लागू करेंगे, अप्लाई करेंगे हम लोग, और दूसरी के लिए ए, यानी कि इन दोनों रेखाओं से जो है कि इन दोनों रेखाओं का, दोनों समीकरणों का आपस में क्या करेंगे, तुलना करेंगे, तो हम लोग का क्या क्या मिलेगा हम लोग लेकर चलेंगे, ठीक है। जो जो मिलेगा मान हम लोग उस मान को क्या करेंगे, रखेंगे। चलिए देखते हैं क्या मिलता है। लिखेंगे कि समीकरण एक और दो की तुलना करने पर, ठीक है। तो समीकरण एक और समीकरण दो की तुलना करेंगे किस फॉर्म से, वेक्टर आर से, ठीक है। दोनों समीकरण से तुलना करेंगे, देखिए क्या मिलता है। तो वेक्टर आर बराबर हो जाएगा वेक्टर ए आ प्लस लेमडा हो जाएगा वेक्टर क्या, B one, vector A one और प्लस लेमडा वेक्टर क्या, बी टू। लेकिन इसके लिए यदि हम लोग लेकर चलेंगे फॉर्म तो वेक्टर आर बराबर हो जाएगा वेक्टर ए टू हो जाएगा फ्रेंड्स, और प्लस हो जाएगा म्यू हो जाएगा और वेक्टर क्या, बी टू। याद रखिएगा इसमें लेमडा हुआ है ना, तो उससे आप घबराइएगा मत। जो लेमडा है म्यू की जगह पर, म्यू की जगह पर आप लेमडा रख सकते हैं, लेकिन हम लोग को चाहिए सिर्फ बी टू का और किसका, बी वन का, ए वन का, ए टू का, ठीक है। तो क्या मिला देखिए, अब हम लोग यहाँ से इसको रखेंगे नहीं, ऐसे हम लोग लिख लेंगे और लिख करके तुलना कर देंगे, ठीक है। इसके बाद क्या क्या मिला है देखिएगा, मिला है कि वेक्टर ए बराबर क्या मिला है देखिए, I cap plus two J cap आ plus कितना, के कैप, ठीक है। इसके बाद वेक्टर बी वन बराबर क्या मिला है देखिए, बी वन का मान मिला है आई कैप माइनस क्या, जे कैप आ प्लस कितना, के कैप। इसके बाद ए वन है ना, अब वेक्टर ए टू क्या मिला है फ्रेंड्स, यहाँ से हो जाएगा वेक्टर ए टू आपका मिला है two I cap minus J cap और माइनस क्या है, के कैप, आप प्लस, प्लस नहीं वेक्टर बी टू चाहिए ना, वेक्टर बी टू का आपका हो जाएगा, वेक्टर बी टू आपका हो जाएगा two I cap plus J cap आ plus क्या, टू के कैप। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर दीजिए, अच्छा नहीं लगता है तो अनलाइक भी कर दीजिएगा। इतना क्लियर है। अब देखिए दूरी निकालने के लिए दोनों रेखाओं यानी कि रेखाओं के बीच की दूरी निकालने के लिए आपको क्या चाहिए, देखिए वेक्टर ए टू और माइनस वेक्टर क्या चाहिए, ए वन। तो हम लोग पहले निकाल लेंगे, हम लोग यहीं पे वेक्टर ए टू और माइनस क्या, वेक्टर ए वन। यदि हम लोग फाइंड करते हैं देखिए ए वन मान ए टू में से ना, यानी कि ए टू में से इसको घटाना है, तो घटाएंगे तो आपका चिन्ह चेंज हो जाएगा। देखिए दो आई घटा लेते हैं यहाँ पे, two I minus J cap minus क्या, के कैप, इतना है। और घटाना है तो माइनस लगा देंगे, अब माइनस लगाएंगे तो चिन्ह चेंज हो जाता है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से डायरेक्ट ले लेते हैं, देखिए दो आई में से एक आई घटाएंगे तो आपका क्या हो जाएगा, एक आई बच जाएगा, माइनस जे हो जाएगा, ये भी घटाएंगे, प्लस है तो घटेगा तो माइनस हो जाएगा ये, क्योंकि देखिए ए टू में से घटाना है तो इनका चिन्ह ऐसे चेंज कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप रख करके जब हल करेंगे तो आपका चिन्ह चेंज हो जाता है, तो माइनस देखिए इसका ही माइनस इसका भी दो और कितना हो जाएगा माइनस तीन, कितना हो जाएगा माइनस तीन जे कैप, इसका भी माइनस है इसका भी माइनस, ये हो जाएगा माइनस क्या टू के कैप, यानी कि ये क्लियर हुआ। Vector A two minus vector क्या निकला ए वन।
इतना फाइंड हुआ। अब इसके बाद हम लोग क्या चाहिए, देखिए इसके बाद हम लोग को चाहिए बी वन गुणे क्या, बी टू। तो बी वन गुणे बी टू हम लोग निकालेंगे, तो बी वन गुणे बी टू कैसे निकलेगा देखिएगा, वेक्टर बी वन और गुणे वेक्टर क्या चाहिए, बी टू। तो इसके लिए हम लोग फॉर्म बनाएंगे तो आपका बनेगा आई कैप, जे कैप और क्या बनेगा, के कैप, ठीक है, ठीक। तो अब देखिए बी वन और बी टू से रखना है तो आई कैप, जे कैप और क्या है, के कैप, तो रख दीजिए बी वन बी टू, इसी दोनों से रखना है ना। तो अब इसका गुणांक एक है, यहाँ पर क्या है माइनस एक हो जाएगा, यहाँ पर क्या है एक, इसके बाद इसमें है टू, यहाँ पर क्या है एक और कितना है दो। क्लियर है इतना। अब इसके बाद हम लोग करेंगे क्या, विस्तार। आपको पता है ना इसके बाद विस्तार किया जाता है, तो यह हो जाएगा वेक्टर बी वन गुणे वेक्टर क्या चाहिए, बी टू is equal to आपका हो जाएगा आई कैप है ना, तो आई कैप यहाँ पर रखेंगे कोष्टक में, देखिए ये छूट जाएगा, विस्तार चल रहा है, ये छूट जाएगा, ये दोनों बच जाएंगे, तो दो एक माइनस दो, माइनस एक से दो में गुणा तो माइनस दो हो जाएगा। आप फार्मूले में माइनस आता है, एक से एक में माइनस एक, ठीक है। इसके बाद जे से करेंगे तो फार्मूला चिन्ह क्या चलता है, देखिए सारणी का चिन्ह क्या चलता है याद रखेंगे, प्लस माइनस क्या प्लस, तो ये आपका हो जाएगा माइनस आ रहा है जे कैप, ठीक है। इसके बाद ये छूट जाएगा और ये छूट जाएगा, ये दोनों बच जाएंगे, तो एक दुए दो, और बीच में माइनस होता है, और दो एकम दो, इसके बाद प्लस लगाएंगे क्या, के कैप, ये छूट जाएगा और ये एक एकम एक हो जाएगा, बीच में माइनस चिन्ह है, ठीक है, फार्मूले के अनुसार चल रहे हैं। और माइनस दो से माइनस एक में तो माइनस दो होगा, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस दो, क्लियर है। इसके बाद आ जाएगा, आ जाएंगे हम लोग वेक्टर बी वन और गुणनफल वेक्टर क्या बी टू is equal to हो जाएगा माइनस दो और माइनस एक, ये हो जाएगा माइनस तीन आई कैप, और ये आपका देखिए दो में से दो घटेगा तो जीरो हो जाएगा ना, छोड़ दीजिए वहां से नहीं है तो दो में से दो घटेगा तो जीरो हो जाएगा, नहीं तो लिख लीजिए जीरो जे कैप, इससे कोई मतलब है नहीं, छोड़ भी सकते हैं। और दो और एक कितना हो जाएगा तीन, प्लस कितना हो जाएगा तीन के कैप, यानी कि आपका वेक्टर बी वन गुणे वेक्टर बी टू निकल चुका है ना। अब यहाँ से इसका परिमाण निकालेंगे, वेक्टर बी वन और गुणे परिमाण निकालना है क्या, वेक्टर बी टू का। इसके बाद आपका क्या हो जाएगा देखिए, इसके बाद निकल जाएगा तो आपका हो जाएगा क्या तीन तिलिके नौ, आई कैप का गुणांक का स्क्वायर जीरो का स्क्वायर जीरो हो जाएगा, छोड़ दीजिए इसको तीन तिलिके नौ, तो आपका हो जाएगा कितना ये अंडर में अठारह, और अठारह का वर्गमूल निकालेंगे तो कितना हो जाएगा तीन करणी में दो, वर्गमूल तो निकालना जानते हैं ना। चलिए ये तो आपका क्लियर हुआ, और नहीं जानते थे आप समझ लीजिए दो नवा अठारह तीन तिलिके नौ, दो का जोड़ा, वर्गमूल में दो दो का जोड़ा लगाते हैं तो एक जोड़ा बन गया, तो इसमें से एक तीन बाहर, इसका बना नहीं तो करणी में, यानी कि तीन करणी में कितना दो, तो वही रखे हैं तीन करणी में दो। अब लिखेंगे दोनों रेखाओं के बीच की दूरी, ठीक है, दोनों रेखाओं के बीच की क्या दूरी d बराबर आपका हो जाएगा vector A two minus vector A one चाहिए, और इसके बाद वेक्टर बी वन गुणे वेक्टर क्या चाहिए, बी टू चाहिए, और डिवाइड बाई हो जाएगा वेक्टर बी वन और डिवाइड बाई परिमाण चाहिए वेक्टर बी वन और वेक्टर किसका, बी टू का। इसके बाद डी बराबर आपका हो जाएगा, देखिए A two minus A one, A two minus A one का मान कितना है, देखिए A two minus A one का है I cap minus three J cap और माइनस क्या है टू के कैप। इसके बाद बी वन गुणे बी टू कितना है, माइनस थ्री आई कैप और माइनस जीरो जे कैप और प्लस कितना है थ्री के कैप, ठीक है इतना। चलिए और डिवाइड बाई आपका परिमाण कितना आया हुआ है, तीन करने में कितना है, यहाँ तक क्लियर हुआ। ये आपका पूरा मान ऐसे रहना चाहिए, ठीक है, परिमाण पूरा रहना चाहिए इसका, ठीक है। माड है ये, क्योंकि माड में जब भी मान रहता है तो अगर आपका मान माइनस में आ रहा है तो माड हटाएंगे तो वो प्लस कर देता है, ये बात याद रखिएगा। तो ये आपका हो जाएगा डी बराबर हो जाएगा आई कैप से आई कैप में गुणा होगा तो माइनस थ्री हो जाएगा। कैसे हुआ देखिए, इसका एक गुणा इसका माइनस है तो माइनस तीन हो जाएगा, आई से आई में एक हो जाएगा तो गुणा करेंगे तो वही हो जाएगा। जे से जे में करेंगे तो जीरो है तो जीरो कर देगा, इसको छोड़ दीजिए, माइनस से प्लस में गुणा माइनस और तीन तिली के कितना नौ, अब बाटा में आपका हो जाएगा तीन करने में कितना दो। इसके बाद परिमाण लगा लीजिए, माड लगा लीजिए। इसके बाद यहाँ से हो जाएगा ये आपका तीन तिली के नौ, दो तिहाई छः है ना, दो तिहाई छः, दो तिहाई छः हो गया तो माइनस छः माइनस तीन आपका हो जाएगा माइनस नौ बटा में कितना, तीन करने में कितना दो, कटा दीजिए तो यह हो जाएगा परिमाण में माइनस तीन बटा में अंडर रूट कितना दो। इसके बाद परिमाण हटाएंगे तो प्लस में चला जाएगा तो डी बराबर हो जाएगा तीन बटा करनी में दो, करनी में दो से ऊपर नीचे क्या कर दीजिए परिमेयकरण कर दीजिए, तो करनी में दो से तीन में करेंगे, करेंगे तो तीन करनी में कितना हो जाएगा दो, आप बाटा में करनी में दो से करनी में दो में आपका सिर्फ कितना हो जाएगा दो। ये रहा क्या आंसर, ठीक है। तो फ्रेंड्स उम्मीद होगी कि आपको ये बिल्कुल जो है कि समझ में आ गया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा, और वीडियो अच्छा नहीं लगता है तो अनलाइक भी कर सकते हैं। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर जो है कि पंद्रह को। चलिए फ्रेंड्स ये जो है कि आपका प्रश्न नंबर पंद्रह है। अभी जो है कि प्रश्न नंबर आप चौदह को समझे हैं।
इसमें आपको करना क्या है, देखिए कह रहा है कि न्यूनतम बीच की दूरी निकालना है, जबकि रेखा दी गई है। ये रेखा आपका क्या है, दिया गया है, जो कि ये जो रेखाएं हैं आपका कार्तीय रूप में है। इसमें है कार्तीय रूप में है। तो देखिए मैंने फार्मूला पहले ही रख दिया है कि सूत्र आपका है कि रेखाओं, यदि पहली रेखा ये है, ये आपकी दूसरी रेखा है, यदि इसके बीच की यदि न्यूनतम दूरी निकालना है, यानी कि इस टाइप का यदि प्रश्न हो, यदि न्यूनतम दूरी निकालना है तो d बराबर आपका ये फार्मूला होता है x two minus x one, y two minus y one, z two minus क्या z one, a one a two, b one b two, c one क्या सी टू। अब पूरे का बाटा अंडर रूट में आइए, b one c two minus b two c one square, यानी कि ऐसे करके ये फार्मूला है। तो इसी फार्म में हम लोग को बस रखना है, आप लोग जो है कि ये फार्मूला आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। तो हर हाल में आपको क्या क्या चाहिए याद रखिएगा, जो जो मान पूछ रहा है हम लोग को वो चाहिए। तो चलिए हम लोग निकाल लेते हैं, इस प्रश्न से निकालेंगे वो मान, ठीक है। चलिए क्या क्या दिया है देखिएगा, एक बात याद रखिएगा फ्रेंड्स, अब यदि हम लोग एक्स वन का मान फाइंड करना चाहते हैं इस समीकरण से, देखिए पहले समीकरण एक्स वन, ये जो यहाँ से यहाँ तक है इस समीकरण से तुलना किया जाएगा, ठीक है, और ये दूसरा जो समीकरण है इस समीकरण से तुलना किया जाएगा। समझ में आ रहा है? आप लोग पहले ही बताया गया है कि जो A one A A A B C है यह दिक अनुपात कहलाता है, जो हर में मान है यह दिक अनुपात का है, और जो एक्स वन वाई वन है वह आपका बिंदु है, ठीक है। चलिए तो क्या क्या दिया है देखिएगा, यहाँ पर माइनस है ना, और यदि हम लोग मान लीजिए प्लस मिले तो इसका मतलब वो उस मान का, जैसे मान लीजिए यहाँ पर माइनस है और माइनस फाइव हम लोग रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, प्लस फाइव कर देगा उसको। तो इसका मतलब कि देखिए यहाँ पर एक्स से एक्स मिल रहा है, ठीक है भाई, यहाँ पर एक्स टू है तो एक्स टू का चिन्ह माइनस में है लेकिन यहाँ पर प्लस में है, सॉरी एक्स वन का चिन्ह प्लस में माइनस में है लेकिन यहाँ प्लस में है। इसका मतलब ये माइनस को जब ये इस सवाल में जो है कि प्लस कर दिया है तो इसका मतलब यह हुआ कि जो एक है, एक का पहले माइनस चिन्ह रहा होगा तब इस फार्मूले में रखेंगे तो माइनस माइनस क्या कर देगा, प्लस कर देगा, यानी कि एक्स वन का मान रहा होगा क्या, माइनस एक, तो अभी इसमें हम लोग रखेंगे तो प्लस एक हो जाएगा। क्लियर है, बिल्कुल समझ में आ जाएगा, घबराने की बात नहीं है। वाई वन का मिलाइए, माइनस है तो इसका प्लस है, इसका मतलब वाई वन का मान पहले रहा होगा क्या, माइनस एक, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, जेड वन का मान माइनस है, इसमें भी प्लस है भाई, तो जेड वन का मान इसका मतलब कि रहा होगा पहले क्या, माइनस एक, तभी तो इसमें रखेंगे तो प्लस हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए और ए वन की बात करें तो ए वन का मान कितना है, सात है, और बी वन की बात करें तो बी वन का मान कितना है, माइनस छः है, और यदि सी वन की बात करें तो सी वन का मान कितना है, सी वन का मान देख लीजिए कितना है, एक। आपको क्लियर हो गया ना। चलिए अब जरा अगले में आते हैं, इसमें देखिएगा माइनस है तो इसमें तो माइनस है, ठीक है, ये आपका सही है। तो एक्स टू का मान इसका मतलब कि तीन है तभी तो रखेंगे तो माइनस तीन है, फार्मूले के अनुसार चिन्ह चेंज नहीं है। इसके बाद आइए वाई टू का आइए, इसमें भी वही मान है तो ये तो प्लस है, ये भी सेम है। यह जेड टू है तो जेड टू का मान माइनस में है, इसमें माइनस तो कोई बात नहीं है, ठीक है। ये समझ में आ रहा है कैसे हम लोग जो है कि मान फाइंड कर रहे हैं। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए। अब ये देखिए A A two B two C two का है, तो यह ए टू बराबर क्या मिल गया, एक मिल गया। बी टू बराबर क्या मिल गया, माइनस दो, दो, और सी टू बराबर क्या मिल गया फ्रेंड्स, सी टू बराबर क्या मिला है, एक। इतना फाइंड हुआ ना, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। अब देखिए क्या करना है, इसके बाद हम लोग करना क्या है, हम लोग अब यहीं पे अब न्यूनतम दूरी निकालना है ना, तो न्यूनतम दूरी के लिए फार्मूला है। अब इसी फार्मूले में हम लोग क्या करेंगे, मान रखेंगे। तो यहाँ पर अब स्टेप आपका बचेगा, तो आप लोग जो है कि इस फार्मूले के अनुसार वहां पर रख रख लेंगे। तो हम लोग यहाँ पर रख ले रहे हैं। चलिए इसके बाद x2 का मान चाहिए, तो x2 का मान क्या है, देखिए समझने के लिए x2 का मान क्या है, तीन, तीन रख दिए। x1 का मान कितना है, माइनस एक, अब माइनस मौजूद है तो प्लस एक हो जाएगा, ठीक है। y2 पे आइए, y2 का मान कितना है, फाइव, y1 का क्या है देखिएगा माइनस एक, माइनस माइनस क्या कर देगा, प्लस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, z2 का मान क्या है, सात है, z1 का मान माइनस है तो माइनस माइनस क्या कर देगा, प्लस। क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, a2 का मान a1 का सात है, a2 का देख लीजिए क्या है, वन, ठीक है। b1 का क्या है भाई, b1, b1 का माइनस छः है और b2 का क्या है, माइनस दो। c1 का क्या है, एक है, और c2 का क्या है, एक। मान पुट कर दिया आसानी से। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें B one, B one C two चाहिए, बी वन सी टू चाहिए, ध्यान याद रखिएगा, बी वन चाहिए और सी टू चाहिए, B one C two, C two वो है ना वन, यानी कि यह हो जाएगा माइनस छः गुणे एक, माइनस छः गुणे कितना, एक। बी टू सी वन चाहिए, B two C one, B two minus two है तो माइनस माइनस प्लस प्लस कर देगा टू, और गुणे सी वन चाहिए, बी टू सी वन था ना, और सी वन क्या है, वन, ठीक है। इसके बाद इसमें आइए सी वन ए टू चाहिए, सी वन का मान कितना है, वन, और ए टू कितना है देखिए one minus C two, C two कितना है वन है, गुणे ए टू देखिए क्या है, ए टू कितना है वन, प्लस में आइए A one B two, A one B two है ना, ए वन गुणे बी टू, बी टू का मान क्या है माइनस टू, ठीक है। इसके बाद A two B one, A two B one, A two B one आइए माइनस सिक्स। यहाँ पर आप लोग याद रखेंगे, यहाँ पर जो था सी टू ए टू था तो ये सी टू ए वन है, यहाँ पर सी टू क्या था, यहाँ पर सी टू होना चाहिए, सी टू ए वन होना, होना चाहिए, थोड़ा फार्मूले में मिस्टेक हो गया है, सी टू ए वन होना चाहिए, तो सी टू का मान कितना है वन हो गया, और A one, A one C two A one, तो ए वन का मान कितना है सी टू ए वन है, तो C two A one, A one की जगह पर कितना होना चाहिए सात होना चाहिए, यानी कि ये सिर्फ ये मिस्टेक हुआ है, ठीक है। मान रखने में थोड़ा फार्मूला जो है कि हम लोग गलत रख लिए थे, तो इतना क्लियर है। इसके बाद आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ पर इसका करेंगे हम लोग विस्तार, क्या करेंगे विस्तार करेंगे, देखिए क्या मिलेगा, बराबर करके हम लोग रखेंगे इसको, विस्तार अभी नहीं अगले स्टेप में करेंगे। तीन एक कितना हो जाएगा चार, सात और एक, और ये आपका हो जाएगा पाँच और एक छः हो जाएगा, माइनस छः हो जाएगा, और क्या हो जाएगा माइनस दो, ठीक है। और ये हो जाएगा सात प्लस वन, और ये आपका हो जाएगा वन, और ये आपका क्या है वन। और बाटा में आते हैं अंडर रूट में, देखिए यहाँ से हम लोग अंडर रूट में ये हो गया, इसके बाद यहाँ से कर लेंगे, देखिए छः एकम छः माइनस छः प्लस दो एकम दो, ठीक है, इसका हो गया स्क्वायर, तो यहाँ पर हो जाएगा क्या माइनस छः हो गया और प्लस कितना दो का क्या स्क्वायर प्लस कोष्टक में आ जाते हैं एक एकम एक और माइनस सात एकम सात का क्या स्क्वायर प्लस सात दूनी के चौदह माइनस चौदह हो गया और माइनस माइनस में प्लस हो जाएगा, प्लस कितना छः का स्क्वायर। आगे चलेंगे तो इसका विस्तार करेंगे, देखिए विस्तार कैसे होगा, देखिएगा विस्तार इसका हम लोग करेंगे तो आर से होगा, तो ये आपका चार हो जाएगा पहले कोष्टक में, ये आपका आर वन है, are to है और ये क्या है आर थ्री। अभी जो है कि प्रश्न नंबर चौदह में जो है कि आपको बताया गया है, तो चार से करेंगे तो ये छूट जाएगा, ये माइनस एक में यानी कि माइनस एक से छः में, माइनस छः से एक में गुणा करेंगे तो माइनस छः होगा, फार्मूले में माइनस होता है आपका, माइनस दो से एक में गुणा करेंगे तो माइनस दो होगा, माइनस माइनस प्लस दो हो गया। अब देखिए माइनस आता है फार्मूले के अनुसार, प्लस माइनस क्या चलता है प्लस, ठीक है, इसको ऐड नहीं किया गया, सात एक कितना हो जाएगा आठ। इसके बाद छः हो गया कोष्टक में, फिर ये छूट जाएगा ये दोनों, सात एकम सात, अब माइनस एक एकम कितना एक, फिर प्लस आठ से आते हैं, आठ कोष्टक में हो जाएगा, ये दोनों बच जाएंगे तो आपका हो जाएगा कितना, ध्यान से देखिएगा, सात दूनी के चौदह माइनस चौदह हो गया और माइनस होता है फार्मूले में, और माइनस से माइनस छः में तो प्लस छः हो जाए, माइनस छः होगा और माइनस माइनस क्या प्लस छः, डिवाइड बाई आपका हो जाएगा अंडर रूट में माइनस छः है और ये आपका प्लस दो है तो घटेगा तो माइनस चार का क्या स्क्वायर, और प्लस हो जाएगा माइनस छः का स्क्वायर और प्लस हो जाएगा ये आपका घटेगा तो कितना हो जाएगा माइनस आठ का क्या स्क्वायर। इसके बाद हल कर दीजिए, ये देखिए छः में से दो घटाएंगे तो माइनस चार होगा, माइनस चार से चार में चार चौको सोलह, माइनस सोलह हो जाएगा और माइनस ये आपका छः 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 के छत्तीस, और ये आपका हो जाएगा चौदह में से छः घटेगा तो आठ हो जाएगा, आठ आठ ही चौंसठ, माइनस कितना हो जाएगा चौंसठ, बाटा में अंडर में हो जाएगा आपका चार चौको सोलह प्लस छः छः के छत्तीस प्लस आठ आठ कितना चौंसठ, सेम दोनों मान एक है। चलिए तो ये आपका हो जाएगा छः चार दस, छः सोलह को छः हासिल एक हुआ, छः तीन नौ और एक दस, दस एक कितना ग्यारह, माइनस एक सौ सोलह बटा में अंडर में, इसको भी ऐड करेंगे तो हो जाएगा एक सौ कितना सोलह, ठीक है। इसके बाद परिमेयकरण कर देंगे तो अंडर रूट में एक सौ सोलह से ऊपर नीचे गुणा और अंडर रूट में एक सौ सोलह से क्या हाँ ऊपर, तो ये हो जाएगा माइनस अंडर रूट एक, ए, माइनस एक सौ सोलह हुआ पहले, और करने में कितना हो जाएगा एक सौ सोलह डिवाइड बाई कितना एक सौ सोलह, माइनस करने में एक सौ सोलह, इसका वर्गमूल निकालेंगे तो आपका हो जाएगा क्या दो करनी में उनतीस, अब माइनस है तो माइनस लगा देंगे, लेकिन हम लोगों की दूरी कभी माइनस नहीं होती है, तो यह हो जाएगा दो करनी में कितना उनतीस, ये रहा क्या आंसर। तो ये आपका प्रश्न नंबर आपका पंद्रह रहा। तो चलिए हम लोग देखते हैं प्रश्न नंबर सोलह को। अभी जो है जिस तरह से प्रश्न नंबर, अ, जो है कि, अ, जो चौदह को बताया गया था दोनों रेखाओं के बीच की दूरी निकालने के लिए, वही प्रोसेस सेम इसमें भी चलने वाला है, क्योंकि आप इसको जो है खुद लगा सकते हैं। और जो है कि फिर फार्मूला हम रख देते हैं क्या क्या चल रहा था उसमें। वेक्टर आर बराबर चला था कि वेक्टर ए वन और प्लस था लेमडा वेक्टर क्या बी वन। इसके बाद वेक्टर आर बराबर था दूसरा Vector A two plus lambda था वेक्टर क्या फ्रेंड्स, बी टू, यही था ना। लेकिन म्यू था तो वहां पर म्यू रख दिया गया है, कोई परेशानी नहीं है। चलिए हम लोग लिख लेते हैं। यहाँ पर पहले ही मैंने जो है कि समीकरण एक और समीकरण दो जो है कि मान लिया है। इसके बाद आप जो है कि यहाँ से हल करेंगे तो मान सकते हैं। क्लियर है? चलिए घबराइएगा मत। तो लिखेंगे कि समीकरण एक व दो की तुलना करने पर, तो तुलना किससे करेंगे? ये जो आपका सदिश समीकरण दिया हुआ है, ये आपको सदिश समीकरण है, ये आपका सदिश समीकरण है, पहले ही बताया गया है आपको जो है कि याद होगा, ये फार्मूला है। तो सदिश समीकरण से तुलना करेंगे पहले समीकरण एक के लिए। तो समीकरण एक के लिए देखिए पहला मान ए वन होगा, दूसरा मान किसका होगा, वेक्टर बी वन का। तो ये पहला है ना समीकरण, तो इसके लिए आपका हो जाएगा वेक्टर, वेक्टर ए वन बराबर आपका मिल जाएगा I cap plus two J cap plus क्या थ्री के कैप। इतना क्लियर है। इसके बाद आ जाते हैं वेक्टर बी टू की, बी, बी वन की बात करें, वेक्टर बी वन की बात करेंगे तो आपका हो जाएगा आई कैप माइनस क्या थ्री जे कैप प्लस कितना टू के कैप, बी वन मिल गया। समीकरण दो की बात की जाए तो समीकरण दो के लिए है यह वेक्टर ए टू है, वो क्या है वेक्टर बी टू। क्लियर है। चलिए वेक्टर ए टू बराबर आपका क्या है four I cap plus five J cap और प्लस क्या है सिक्स के कैप। बी टू की बात करें वेक्टर तो बी टू के लिए क्या है फ्रेंड्स, तो ये आपका है two I cap plus three J cap और प्लस क्या के कैप। आप जो है क्वेश्चन मिला लेंगे, आपका क्वेश्चन कहीं गलत ना हो। इसके बाद हम लोग क्या किए थे, प्रश्न नंबर चौदह में किया गया था कि इसके बाद हम लोग निकाले थे क्या वेक्टर ए टू और माइनस क्या वेक्टर बी टू, यानी कि बीच की दूरी निकालने के लिए आपको क्या पता होना चाहिए, vector A two minus vector A one पता होना चाहिए। इसके बाद वेक्टर बी वन और गुणनफल चाहिए वेक्टर किसका बी टू, और इसी का चाहिए क्या वेक्टर बी वन गुणे क्या चाहिए वेक्टर बी टू का परिमाण। आइए आपका क्या है माड है। क्लियर है, ये आपका माड है, ये फार्मूला है, आप याद रखेंगे इस फार्मूले को। चलिए तो वहां से तो हम लोग क्या फाइंड करेंगे पहले A two vector A two minus क्या A one, vector A two minus क्या निकालेंगे वेक्टर ए वन, याद कर लेते हैं। वेक्टर ए टू माइनस क्या वेक्टर ए वन यदि हम लोग फाइंड करते हैं फ्रेंड्स तो क्या मिलता है देखिए ए टू में से, यानी कि जो ए टू है इसमें से इसको घटाना है, तो घटाएंगे तो ये चिन्ह चेंज हो जाएगा, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस है तो माइनस, इसका भी क्या माइनस। ये नहीं कि यहाँ पर आप चेंज कीजिएगा, आप लोग जो है कि घटाएंगे यानी कि रफ कार्य करेंगे तो आपका क्या मिलेगा देखिएगा, चार में से इसका गुणांक एक है तो घटेगा तो कितना हो जाएगा तीन आई कैप, ठीक है। और पांच में से इसका गुणांक दो है, घटेगा तो कितना हो जाएगा प्लस तीन जे कैप, और इसको जरा घटा दीजिए प्लस क्या है थ्री के कैप, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए इतना तो आपको क्लियर हुआ ना, इतना तो आपका हो गया। इसके बाद हम लोग को फाइंड क्या करना है, देखिए वेक्टर बी वन गुणे क्या चाहिए वेक्टर बी टू, तो चलिए फाइंड कर लेते हैं वेक्टर बी वन और गुणे क्या चाहिए वेक्टर बी टू। इसके बाद हम लोग का देखिए मिलेगा क्या, देखिए आई कैप जे कैप और क्या मिलेगा के कैप। चलिए आई कैप बी वन के लिए आई कैप इसमें रखेंगे और बी टू के लिए इसमें रखेंगे, ठीक है, आई कैप जे कैप का मान। तो चलिए बी वन के लिए पहले आ जाइए, तो बी वन कितना है, आई का गुणांक वन, इसका है माइनस थ्री, इसका क्या है टू, इसके बाद है टू, इसका क्या है थ्री और इसका क्या है वन। अब इसके बाद हम लोग करेंगे क्या फ्रेंड्स, यहाँ से विस्तार करेंगे, तो विस्तार करेंगे तो ये आपका आर वन होता है, are to होता है और ये क्या है आर थ्री। आप लोग, आप लोग जो है कि सारणी में पढ़े भी होंगे, तो ये आपका हो जाएगा। आई से करेंगे तो ये छूट जाएगा, चिन्ह क्या देखिए चलता है प्लस माइनस और क्या प्लस। आई से पहले करेंगे तो ये छूटेगा और ये छूटेगा, ये दोनों बच जाएंगे, तीन से इसमें होगा तो आपका हो जाएगा माइनस तीन, और फार्मूले में देखिए जब इसमें गुणा करेंगे तो माइनस लगता है, और तीन एक तीन दूनी कितना छः, इसके बाद क्या किससे मल्टी किससे हो रहा था आई कैप, क्लियर है। इसके बाद माइनस लगा देंगे, ठीक है, कोष्टक लगाइए। जे से करेंगे तो ये छूट जाएगा आपका और ये छूट जाएगा, ये दोनों बच गए ना, ध्यान से देखिएगा एक एक कम एक और बीच में माइनस आता है दो दूनी के चार, इसके बाद क्या हो जाएगा, ठीक है, जे नहीं है तो यहाँ पर भी लिख सकते हैं। इसके बाद प्लस आ जाइए, के कैप, के कैप को बाद में रख लेंगे, ठीक है, सजाकर इसका ये मान हो जाएगा और ये मान, ये दोनों बच गए तो एक तीन है तीन, और इससे मल्टीप्लाई करते हैं तो बीच में माइनस आता है फार्मूले के अनुसार, तीन दूनी के छः, माइनस छः आ रहा है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस छः, और ये क्या हो जाएगा के कैप। इतना समझ में आया। चलिए आगे बढ़ चलते हैं। छः तीन नौ माइनस नौ आई कैप हो जाएगा, और चार में से तीन घटा दीजिए, चार में से एक घटाएंगे तो कितना होगा माइनस तीन होगा, क्योंकि चार बढ़ा है तो माइनस तीन और माइनस तीन से एक माइनस में गुणा तो माइनस माइनस क्या प्लस तीन, इसके बाद जे कैप आप प्लस हो जाएगा छः तीन नौ के कैप। ये फ्रेंड निकला है वेक्टर बी वन और गुणे निकला है क्या वेक्टर बी टू। आपको क्लियर हो गया, ये आपका जो है क्लियर हुआ है कि नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोगों को कह रहा है कि इसका परिमाण चाहिए। देखिए यहाँ से ध्यान से देखिएगा, इसका क्या चाहिए परिमाण। चलिए परिमाण भी निकाल लेते हैं एक ही बार। तो परिमाण निकाल लेंगे तो आपका हो जाएगा वेक्टर बी वन और गुणे चाहिए वेक्टर बी टू का क्या परिमाण निकालेंगे तो फ्रेंड्स हो जाएगा अंडर रूट में आ जाइए, माइनस नौ का स्क्वायर नानावा इक्यासी हो जाएगा, आप प्लस तीन का करेंगे तो तीन तिली के नौ हो जाएगा, आप प्लस नानावा कितना हो जाएगा इक्यासी, ठीक है। अब देखिए यहाँ से इसको हम हटा दे रहे हैं यहाँ से, ठीक है। इसके बाद हम लोग इसका वर्गमूल निकालेंगे तो देखिए इसमें इक्यासी है, इसमें नौ है, इसमें कितना इक्यासी, तीन पद है तो तीनों पदों में से देखिए क्या कॉमन हो रहा है। इन तीनों में से कॉमन हो जाएगा नौ कॉमन हो जाएगा तो बचेगा नानावा एक। देखिए ये नहीं कि अंडर से बाहर ले लेंगे, अभी करने के अंदर ही रहने देंगे इसको। तो नौ कॉमन है तो नानावा इक्यासी हो जाएगा ये प्लस इसमें से नौ निकल गया तो एक और नानावा इक्यासी नौ, ठीक है। अब ये करनी के बाहर हो गया तो नौ का वर्गमूल क्या हो जाएगा फ्रेंड्स तीन, और करणी में जोड़ दीजिए नौ एक दस और दस और नौ उन्नीस, ठीक है। अब दोनों रेखाओं के बीच की क्या दूरी, यहां पर लिखेंगे कि दोनों रेखाओं के बीच की दूरी, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए तो d बराबर फार्मूला होता है मॉड, आपका चाहिए vector A two minus vector A one चाहिए, इसके बाद वेक्टर बी वन और गुणे चाहिए वेक्टर बी टू, और बाटा में परिमाण चाहिए वेक्टर बी वन का और गुणे परिमाण चाहिए किसका, वेक्टर बी टू का। इतना क्लियर है। चलिए इसके बाद इसका हम लोग मान रखेंगे ए टू और A one, A two minus A one का मान कितना है ध्यान से देखिएगा, ये आपका आया है ये three I cap plus three J cap plus क्या थ्री के कैप, क्लियर कर लिए। इसके बाद देखिए बी वन गुणे बी टू का, बी वन गुणे बी टू का ये है तो माइनस नौ आई कैप और हो जाएगा प्लस थ्री जे कैप और प्लस क्या हो जाएगा नौ के कैप, डिवाइड बाई इसका परिमाण कितना आया था तीन करनी में कितना उन्नीस। इसके बाद आपका हो जाएगा क्या, देखिए आई से आई में कीजिएगा, जे से जे में और के वाले सो के में, ठीक है, खाली गुणांकों का, तो नौ नौ तिरी सत्ताईस माइनस कितना हो जाएगा सत्ताईस, ठीक है। इसके बाद तीन नवा सत्ताईस हो गया माइनस में, इसके बाद इसमें आइए दोनों का प्लस है तो प्लस लगाएंगे, तीन तिली के नौ, आप प्लस इसमें आ जाइए नौ तिरी सत्ताईस। ये तो आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और हमारे साथ जो है कि अभी तक नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा। सत्ताईस से सत्ताईस कैंसिल हो जाएगा, नौ बटा में हो जाएगा तीन करनी में कितना उन्नीस, यहाँ से मार्क लगा सकते हैं, ठीक है।
और यहाँ से देखिए माड लगाएंगे प्लस में आ तीन तिलिके कितना नौ, चिन्ह प्लस में आ रहा है तो माड हटा सकते हैं यहाँ से, यह हो जाएगा तीन बटा करणी में कितना उन्नीस। ये रहा आपका क्या आंसर। एक बात याद रखिएगा, प्रश्न नंबर चौदह में मैं बताया था कि यदि आपका माइनस में मान आता है तो और मान हटाएंगे तो किस में चला जाता है, प्लस में। क्लियर है। चलिए ये आपको जो है कि बिल्कुल समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर सत्रह। चलिए फ्रेंड्स मैं लेकर आ गया हूं आप लोगों को लास्ट क्वेश्चन में, यानी जो कि आपका अंतिम प्रश्न चलने वाला है, जो कि आपका प्रश्न नंबर सत्रह है। इसमें सेम प्रोसेस जो है कि आपका प्रश्न नंबर सोलह जैसा ही आपको कर, करना है, सिर्फ आपको जो है कि चेंजिंग थोड़ा करना है। आज चेंजिंग किसके रूप में करना है जरा वो समझिए कि चेंजिंग हम लोग करना है कि वेक्टर ए वन आप प्लस लेमडा क्या वेक्टर बी वन। एक बात याद रखिएगा, हम लोग को उसमें लेमडा का वैल्यू मिल रहा था वेक्टर बी के रूप का मिल रहा, बी बी वन के बी, बी रूप का मिल रहा था और क्या वेक्टर ए वन के, यानी कि इस फॉर्म में जो है कि हम लोग को मिल रहा था। लेकिन इस सवाल में आप लोगों का ऐसा फॉर्म कुछ नहीं है, नहीं है ना। देखिएगा आई कैप है, जे कैप, के कैप, लेमडा नहीं है और ना ही म्यू भी है, लेकिन म्यू भी नहीं है, लेमडा भी नहीं है, तो हम लोग उसके रूप का बनाएंगे, इसके फॉर्म के रूप का क्या करेंगे, बनाएंगे, और वही बनाएंगे रफ कार्य। किस पे बनाएंगे, रफ कार्य करके बनाएंगे, और जो मान मिलेगा लेमडा के रूप में के जो मान मिलेगा वह समीकरण एक माना जाएगा, जो दूसरे से मिलेगा वह समीकरण नंबर क्या दो, और सेम प्रोसेस वही। ठीक है, चलिए रफ कार्य मैं कर रहा हूं, देखिएगा आई से इसमें मल्टीप्लाई डायरेक्ट मैं कर रहा हूं यहाँ से, तो यहाँ से आप लोग रख, रख लेंगे वेक्टर आर बराबर आई से मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए आई कैप और माइनस टी आई कैप, ठीक है, प्लस इसमें कीजिए भाई टी जे कैप और minus two J cap plus इसमें कर दीजिए थ्री के कैप और minus two T K cap. समझ में आ गया है। चलिए तो वेक्टर आर बराबर हो जाएगा, ये रफ कार्य है जो थोड़ा समय लगेगा, तो आई कैप और जे कैप वालों को एक साथ लीजिए, जे कैप और के कैप प्लस क्या थ्री के कैप। इतना क्लियर है। अब देखिए ध्यान से समझिएगा, विस्तार से मैं कर दे रहा हूं, ठीक है, नहीं तो कहेंगे कि कहां से हो गया सर, समझाए नहीं अच्छी तरह से। प्लस टी जे कैप और इसके बाद क्या है माइनस टू टी क्या के कैप टी वन। अब इसके बाद हम लोग वेक्टर आर बराबर लेंगे, इसको जो है कि एक साथ ले लेंगे तो I cap minus two J cap और प्लस क्या थ्री के कैप, ठीक है। और इसमें से हम लोग प्लस टी यदि कॉमन ले लेते हैं तो प्लस टी कॉमन लेंगे, देखिए टी सभी में है तो टी निकालेंगे बाहर तो प्लस लगेगा, और ये जो माइनस वाला है क्योंकि प्लस देखिए इसका चिन्ह हम लोग क्या चाहिए प्लस, तो यहाँ से आपका हो जाएगा माइनस है तो माइनस आई स्क्वायर, आई ये प्लस है तो प्लस जे स्क्वायर, आई ये माइनस है तो माइनस टू के स्क्वायर।
बना कि नहीं बना, लेमडा के रूप में हो गया ना, तो यह हो जाएगा आपका, देखिए कैसे हो गया, यह वेक्टर क्या हो जाएगा, ए वन हो जाएगा आप प्लस ये आपका लेमडा है, ये आपका हो जाएगा वेक्टर क्या, बी वन। तो बी का मान इतना मिल गया बी वन का, और ये आपका क्या है, वेक्टर ए वन का, ठीक है। इसके बाद चलिए ये समीकरण नंबर एक बना लेंगे हम लोग। तो यहाँ से हम लोग लिख दे रहे हैं, ये आपका बन जाएगा। अब यहाँ से इस इतना रफ कार्य कर लीजिएगा। इसके बाद हम लोग यहाँ से लेंगे तो आपका ये डायरेक्ट हो जाएगा I cap minus two J cap आप प्लस क्या थ्री के कैप, इसके बाद प्लस टी कोष्टक में आपका हो जाएगा minus I cap plus J cap minus क्या टू के कैप। इतना क्लियर। तो ये आपका बना समीकरण नंबर क्या एक, समीकरण नंबर क्या बना एक। अब ध्यान दीजिएगा, सेम प्रोसेस इसमें भी करेंगे आप लोग वही, तो वही प्रोसेस सेम करेंगे तो आपका जो है कि सेम प्रोसेस वही होगा। तो आप देखिए कैसे इसको करेंगे, तो इसका जो है कि आप लोग कर सकते हैं। तो हम जो है कि एक बार और करके दिखा दे रहे हैं। देखिए आई से आई में गुणा क्या हो जाएगा, यस आई कैप, और ये हो जाएगा आई कैप, और ये आपका हो जाएगा plus two S J cap minus J cap, और ये हो जाएगा minus two S K cap, और माइनस से प्लस में गुणा माइनस के से फिर करेंगे तो के क्या कैप। इसके बाद एस वालों को एक तरफ लीजिए तो एस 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 ये अंतिम में जाएगा, और आई कैप है और माइनस जे कैप है और माइनस क्या है के कैप, ठीक है। अब इनमें से, इसमें से और इसमें से सजाकर आप रख लेंगे। रखने के बाद कॉमन ले लेंगे हम लोग क्या, प्लस एस कॉमन लेंगे तो आपका बच जाएगा आई कैप फ्रेंड्स, और प्लस ये हो जाएगा क्या टू जे कैप, और ये हो जाएगा माइनस टू के क्या कैप। अब ये जो आपका बना है ये दूसरा है समीकरण, तो आपका हो जाएगा वेक्टर आर बराबर हो जाएगा क्या मिला है I cap minus J cap और माइनस क्या हो जाएगा के कैप, ठीक है, minus K cap plus S कोष्टक में आपका हो जाएगा I cap plus two J cap और माइनस क्या टू के कैप। ये आपका हो जाएगा समीकरण नंबर कितना दो। समझ में आया? यानी कि इतना आप लोग करेंगे क्या रफ कार्य, ठीक है। यदि आप इतना प्रोसेस आप बढ़ाएंगे तो आपका ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए रफ कार्य करके हम लोग इतना समीकरण बना लेंगे, ठीक है। अब वही प्रोसेस सेम चलेगा जिस तरह से प्रश्न नंबर जो है कि सोलह को सॉल्व किए हैं। चलिए हम लोग लेते हैं प्रश्न नंबर सोलह के अनुसार लिखेंगे समीकरण एक व दो की तुलना करने पर, ठीक है, जब तुलना करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए यह ए वन के लिए है ना, तो यह आपका वेक्टर ए वन है, तो वेक्टर ए वन बराबर मिला है I cap minus two J cap plus क्या थ्री के कैप, आप प्लस, सॉरी प्लस नहीं है, ए वन के लिए है। और ये आपका टी के जो साथ मान है, लेमडा के जो साथ मान आता है दूसरा समीकरण एक के लिए, वह बी वन का होता है, तो वेक्टर बी वन बराबर आपका हो जाएगा minus I cap plus J cap और माइनस क्या टू के कैप। ठीक है, इतना आगे बढ़ते हैं। इसके बाद दूसरे समीकरण के लिए आपका वेक्टर ए टू बनेगा I cap minus J cap और माइनस क्या के कैप। इसके बाद वेक्टर क्या बनेगा, बी टू बनेगा इसके लिए, तो ये आपका हो जाएगा I cap plus two J cap minus क्या टू के कैप। समझ में आ रहा है, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद प्रोसेस आपको पता है ना कि क्या फाइंड करना है, कि वेक्टर डी निकालना है, यानी कि दोनों रेखाओं के बीच की यदि न्यूनतम दूरी निकालना है तो वेक्टर क्या चाहिए, A one, vector A one और वेक्टर बी वन गुणे क्या चाहिए, वेक्टर बी टू, और परिमाण भी चाहिए ना, वेक्टर बी वन और गुणे किसका, वेक्टर बी टू का। इतना तो हर एक स्टेप में, यानी कि हर एक स्टेप में प्रश्न नंबर चौदह में भी, सोलह में भी, और जो है कि आप लोग जो है कि सत्रह अंतिम क्वेश्चन जो चल रहा है इसमें भी प्रोसेस वही लेकर चल रहे हैं हम लोग। चलिए तो निकालेंगे चूंकि वेक्टर ए टू माइनस क्या, vector B one, sorry vector A two minus क्या, वेक्टर ए वन। अब ए टू में से ए वन को घटाइए तो ए टू है, ए वन को घटाएंगे ना तो घटाना है, देखिए माइनस है, माइनस से घटाएंगे तो चिन्ह चेंज हो जाता है, तो ये आपका माइनस हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ये क्या माइनस। इसको रफ कार्य करके आप रख सकते हैं, ठीक है, और नहीं है तो यहाँ पर आप जो है विस्तार से भी कर सकते हैं। तो आई में से आई घटेगा तो कितना ना जीरो, क्योंकि इसका गुणांक एक है, इसका गुणांक माइनस हो गया ना एक, एक में से घटेगा तो जीरो आई कैप, ठीक है। अब इसके बाद इसमें आइए, इसका प्लस हो गया, चेंजिंग हुआ है तो इसका माइनस, तो ये घटेगा तो आपका क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा क्या जे कैप। और ये घटेगा, ये भी माइनस है, ये भी माइनस, तीन और एक कितना चार, माइनस चार क्या के कैप। इतना आपको क्लियर हुआ, ठीक है। ये तो आपका प्रोसेस रहा इतना, और नहीं है तो आप जीरो को छोड़ भी सकते हैं। तो चलिए हम लोग रख कर चलते हैं। ये आपका इतना हुआ। अब हम लोग निकालेंगे क्या, vector B, vector B one और गुणे क्या चाहिए, वेक्टर बी टू चाहिए। तो बना लीजिए जरा इसका आई कैप जे कैप और क्या बनता है के कैप। चलिए बी वन से लीजिए, बी वन के लिए क्या है, आई का गुणांक माइनस एक वन और क्या माइनस टू। बी टू के लिए जरा ये फ्रेंड्स टू टू और क्या माइनस टू। जरा हम लोग विस्तार अब कर सकते हैं, चलिए विस्तार कर लेते हैं कि विस्तार क्या होगा इसका। अब यहाँ से आई से विस्तार करेंगे ना तो ये आपका फाइंड हो रहा है वेक्टर बी वन और गुणे फाइंड हो रहा है क्या vector B two is equal to. चलिए आई से करेंगे तो क्या देखा, देखिए क्या मिल रहा है, ये फार्मूला आपको पता है ना, अभी प्लस माइनस क्या प्लस चलता है, ये आर वन है पहली पंक्ति है, ये are to है दूसरी पंक्ति है, ये क्या है आर थ्री।
आर थ्री, ठीक है। तीन पंक्ति है और तीन क्या है, स्तंभ है। सारणी में आपको बिल्कुल क्लियर किया गया है। चलिए इस सारणी का सवाल अभी तक नहीं देख पाए तो डिस्क्रिप्शन लिंक में जाइए, वहाँ पे जो है कि आपको लिंक दे दिया जाएगा, या प्ले लिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पे सभी वीडियो आपको इस तरह से मिलते रहेंगे। चलिए तो ये आई से करेंगे तो ये छूट जाएगा, ये छूट जाएगा, ये दोनों बच जाएंगे तो एक से माइनस दो में माइनस दो, बीच में फार्मूले में माइनस होता है, दो दूनी के चार, माइनस चार आ रहा है, माइनस माइनस प्लस चार हो जाएगा। इसके बाद आई कैप लगेगा। चलिए जे की पारी है, जे की बारी है तो माइनस लगेगा। अब चलिए जे वाला छूट जाएगा ये और ये दोनों बच जाएंगे ना, तो माइनस एक से माइनस दो में तो यह हो जाएगा दो, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। इससे आते हैं, बीच में माइनस होता है, एक से माइनस दो में तो माइनस दो, माइनस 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 क्या प्लस दो। जे कैप के कैप से आते हैं, ये छूट जाएगा आपका, ये छूट जाएगा, ये दोनों बच जाएंगे ना, माइनस एक से दो में प्लस आ रहा है, माइनस एक से दो में तो माइनस दो हो जाएगा, बीच में माइनस आ रहा है, एक से एक में क्या एक, और इसके बाद क्या के कैप। इतना क्लियर है। चलिए वीडियो लंबा तो हो रहा है, चलिए यहाँ से हो जाएगा आपका, घटेगा तो टू आई कैप और माइनस ये हो जाएगा फोर जे कैप, और ये आपका हो जाएगा, देखिए माइनस एक माइनस एक, सॉरी दो और माइनस एक कितना हो रहा है, माइनस तीन, माइनस तीन से प्लस में गुणा माइनस तीन के कैप। अब इतना तो फाइंड हो चुका है। चलिए अब आगे बढ़ चलते हैं इसी तरह से। इसके बाद परिमाण निकालना है, तो परिमाण निकाल लीजिए वेक्टर बी वन और गुणे क्या vector B two is equal to आपका परिमाण हो जाएगा क्या, दो दूनी के चार प्लस चार चौ माइनस चार का स्क्वायर करेंगे तो चार चौको सोलह और प्लस तीन तो लिखे नौ, ठीक है। इतना इजकल टू हाफ का हो जाएगा सोलह नौ पच्चीस और पच्चीस चार उनतीस, यानी कि अंडर में कितना हो जाएगा उनतीस, ठीक है। अब निकालते हैं दोनों रेखाओं के बीच की क्या दूरी, यहां पर लिखेंगे दोनों रेखाओं के बीच की दूरी, दोनों रे, दोनों रेखाओं के बीच की दूरी डी बराबर, फार्मूले में हम लोग डायरेक्ट रख रहे हैं, ठीक है, स्टेप बढ़ेगा ही, तो डी बराबर आपका हो जाएगा vector A two minus vector A one होता है, तो vector A two minus vector A one का मान देख लीजिए यहाँ से, zero I cap plus J cap और माइनस क्या फोर के कैप, ठीक है, और वेक्टर बी वन, बी वन गुणे वेक्टर बी टू, ठीक है, वेक्टर बी वन गुणे वेक्टर बी, बी टू का मान क्या है देख लीजिए, टू आई कैप और माइनस फोर जे कैप, अब माइनस क्या है थ्री के कैप। अब बाटा में आ जाइए, परिमाण ना, परिमाण इसका कितना फाइंड हुआ है अंडर रूट कितना उनतीस, चलिए भाई डी बराबर आपका हो जाएगा I zero cap, zero I cap है ना, जीरो गुणांक है तो इसमें गुणा करें जीरो कर देगा, छोड़ दीजिए इसको। आई कैप से आई कैप में गुणा करें जीरो कर देगा ना ये, छोड़ दीजिए। जे से जे में आइए तो एक से माइनस चार में तो माइनस चार हो जाएगा, आज जे से जे में का मान एक होता है, एक से गुणा करेंगे तो उतना ही रह जाएगा। अब के से के में कीजिए, माइनस से माइनस में प्लस हो जाएगा, चार तीन कितना बारह, बाटा में क्या इससे परिमाण लगा दीजिए, ठीक है, अंडर रूट कितना उनतीस। इसके बाद बारह में से चार घटा दीजिए, परिमाण आठ बटा में कितना अंडर रूट उनतीस। चिन्ह माइनस में नहीं है ना, चिन्ह इसका तो माइनस में है नहीं, परिमाण हटा हटा दीजिए, आठ बटा में क्या अंडर रूट में उनतीस। ये रहा आपका क्या आंसर। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके हमें जरूर बताते रहिएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में व्हाट्सएप ग्रुप में जितने हैं वह सभी भी उन, उनके साथ जो है कि शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए आपको लेकर चलते हैं आप अगले वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे प्रश्नावली जो है कि 11.3 और 11.3 का सवाल कैसे सॉल्व किया जाएगा। आपको जो है कि जल्दी उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा और बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा कि ताकि सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। और शेष प्रश्नों का हल आप देखना चाहते हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे हर एक प्रश्नावली का जो है कि हल आपको सेव किया गया है, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं प्रत्येक प्रश्नों को। चलिए मिलते हैं अगले प्रश्नावली में, तब तक के लिए।